हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Pariksha Plan में। तो चलिए आज की EVS की क्लास को शुरू करते हैं। तो ये पाठ सत्रह है, फांद ली दीवार, चमकते सितारे, इंडियन एक्सप्रेस 2007। तो यहाँ पर एक कहानी लिखी है अफसाना मंसूरी की, जो सिर्फ तेरह वर्ष की है और वह अभी से दीवार फांद चुकी है। वह दीवार जो उसकी झुग्गी और बास्केट बॉल कोर्ट के बीच है, समाज द्वारा खड़ी की गई दीवार। उस लड़की के सामने जो अपने परिवार को चलाने के लिए बर्तन मांजती है, लिंग भेद की दीवार भी जो उसकी माँ ने उसके सामने खड़ी की थी। आज अफसाना खुद एक बुलंद मजबूत दीवार है मुंबई की नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन की। आज वह प्रेरणा है पांच अन्य लड़कियों के लिए जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी को छोड़कर पहुंची हैं बास्केटबॉल कोर्ट में। आज अफसाना एक सितारा है एक उभरती टीम का। इस टीम ने मुंबई के कई क्लबों की टीमों को अचरज में डाल दिया है। सिर्फ अपनी हिम्मत और थोड़ी सी मदद के सहारे यह टीम पहुंची जिला स्तर टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में। अब यहाँ पर इनकी एक मुलाकात लिखी हुई है, तो इसमें ये जानना महत्वपूर्ण है कि ये अफसाना मंसूरी है और इनकी टीम में पांच अन्य लड़कियां और भी हैं। तो इस लेसन में इतना जानना आवश्यक है। इसी वीडियो में अगला लेसन भी देख लेते हैं। अगला लेसन है जाए तो जाए कहाँ, इससे भी प्रश्न नहीं बनते हैं, तो इसके बाद वाला लेसन देखते हैं। किसानों की कहानी बीज की जुबानी, इससे प्रश्न भी बनते हैं, तो इसको पढ़ लेते हैं। लिखा है, मैं हूँ नन्हा बाजरा। बहुत साल पहले सन 1940 में मुझे लकड़ी के इस सुंदर बक्से में रखा गया था। आज मैं तुम्हें अपनी कहानी सुनाना चाहता हूँ। यह सिर्फ मेरी ही नहीं, मेरे किसान दाम जी भाई के परिवार की भी कहानी है। अगर आज ना सुनाई तो शायद फिर कभी ना सुना पाऊँ। तो बाजरा आपने सुना होगा, इस तरह से होता है और इसकी रोटी भी बनाकर खाई जाती है। इसको पीस कर फिर इसकी रोटी बनाई जाती है। लिखा है, मैं जन्मा था गुजरात के वान गांव में। उस साल बाजरे की फसल बहुत अच्छी हुई। गांव में त्योहार का माहौल था। हमारा इलाका अनाज साग सब्जी के लिए बहुत मशहूर था। दाम जी भाई हर साल अच्छी फसल के लिए कुछ बीज अगले साल के लिए रखा करते थे। इसी तरह हम बीजों का वंश चलता। सूखी लौकी को मिट्टी से लीप कर उसमें बीजों को रखा जाता। मगर उस साल दाम जी भाई ने हम बीजों को रखने के लिए छोटे छोटे खानों वाला मजबूत लकड़ी का एक सुंदर बक्सा अपने हाथों से बनाया। हमें कीड़ों से बचाने के लिए उसमें नीम की पत्तियां बिछाई। तब और बीजों के साथ मैं भी यहीं रहने लगा।
उस समय दाम जी भाई के सभी चचेरे भाई भी उनके साथ ही रहते थे। गांव वाले एक दूसरे के खेतों में हाथ बांटते। जब नई फसल तैयार हो जाती तो सब साथ साथ त्योहार मनाते। तब के खाने पीने की तो बात ही अलग थी। सर्दियों में खेत में ही ताज़ी सब्जियों को मसालों के साथ एक मटके में भरते, उसको सील बंद कर देते। कोयले के अंगारों में मटके को उल्टा रखकर सब्जी को पकाया जाता। इस पकी सब्जी को उंधियू, गुजराती में उंधियू का मतलब है उल्टा, उंधियू के साथ मिट्टी के चूल्हे में पकी बाजरे की रोटियों की सौंधी खुशबू, वाह। साथ में घर के दूध का मक्खन, दही और जितनी चाहे उतनी छाछ। तो प्रश्न पूछा जाता है कि उंधियू को कैसे पकाया जाता है या ये कहाँ पर बनाया जाता है उंधियू, तो ये गुजरात में बनाया जाता है, इसको याद रखना। और इसका मतलब होता है उल्टा, उंधियू का मतलब है उल्टा। तरह तरह की सब्जियां, अनाज अलग अलग मौसम में उगाई जाती थी। किसान अपनी ज़रूरत के अनाज सब्जी घर में रखकर बाकी का शहर के दुकानों दुकानदारों को बेच देते। अनाज और सब्जियों के अलावा कभी कभी थोड़ी कपास भी उगाई जाती। सूत की कताई और बुनाई भी घर में ही चरखों और करघों पर की जाती थी। बदलाव, तो कुछ बदलाव आए उनके बारे में लिखा है। कुछ सालों में गांव में कई बदलाव आए। कुछ जगहों पर नहर का पानी पहुंच गया। कहते थे दूर किसी बड़ी नदी पर बनाए बांध से यह पानी यहाँ लाया गया था। फिर बिजली भी पहुंच गई, बस बटन दबाओ तो रोशनी। धीरे धीरे सभी लोग एक दो तरह की ही फसल उगाने लगे जिन्हें बेचकर ज़्यादा फायदा हो। दाम जी भाई के खेतों में हम ज्वार, बाजरे और साग सब्जियों की तो छुट्टी ही हो गई। किसान बीजों को भी बाजार से खरीदने लगे। लोग कहते थे नई तरह के बीज हैं, अब किसानों को पुराने बीज रखने की ज़रूरत नहीं थी। अब तो खास मौक़ों पर ही मिलकर खाना पकाया जाता, सब पुराने खाने के स्वाद को याद करते। मगर बीज ही बदल गए तो स्वाद कैसे न बदले। फिर बाजार से खरीदी सब्जी से घर की ताज़ी सब्जी का मज़ा थोड़े ही आ सकता है। दामजी भाई अब बूढ़े हो गए थे। उनका बेटा हसमुख खेती और घर का जिम्मा संभालने लगा। हसमुख खेती से खूब मुनाफा कमा रहा था। उसने अपने पुराने घर को नया बनाया, खेती में भी नई नई चीज़ें लाया, पानी के लिए बिजली का पंप लगाया, शहर में आने जाने के लिए मोटरसाइकिल खरीद ली और ज़मीन जोतने के लिए ट्रैक्टर। जो काम करने में बैलों को कई दिन लगते थे, वह काम ट्रैक्टर से कुछ ही समय में कर लेता। हसमुख कहता, अब हम सोच समझ कर खेती कर रहे हैं, वही उगा रहे हैं जो बाजार में बेचा जा सके। मुनाफे के पैसों से हम अपना जीवन सुधार सकते हैं और ज़्यादा तरक्की कर।
तो पहले क्या होता था, किसान जो थे वो हल से खेतों को जोता करते थे, लेकिन अब वैज्ञानिक युग है, किसान ट्रैक्टर का उपयोग करते हैं, जिससे जो काम अधिक समय लेता था वो अब कम समय में किया जा सकता है। आगे लिखा है, मगर बक्से में पड़े हम पुराने बीजों को ऐसी तरक्की पर शक था। हम तो सोचते ही रह गए, यह कैसी तरक्की, हमारी और बैलों की तो छुट्टी ही हो गई। ट्रैक्टर ने खेत पर काम करने वाले लोगों को भी बेरोजगार कर दिया। तो पहले जो लोग खेतों में काम करते थे, जब से ट्रैक्टर से काम होने लगा तो वो सभी लोग बेरोजगार हो गए। खर्चे पर चर्चा। लिखा है, अगले बीस सालों में बहुत से बदलाव आए। गाय बैल नहीं तो गोबर की खाद भी नहीं। हंसमुख ने नई महँगी खाद डालनी शुरू की। नए बीज ऐसे थे कि उनसे उगी फसल पर जल्दी कीड़े लग जाते, फसल पर दवाइयों का छिड़काव भी करना पड़ता। आगे लिखा है, उफ क्या बदबू थी उनकी। हंसमुख का काफ़ी पैसा इन सब पर खर्चे होने लगा। नहर का पानी कम हो रहा था। अब हंसमुख के गांव में सभी ने अपने अपने पंप लगाकर जमीन के बहुत नीचे से खूब पानी खींचा। खर्चे पर खर्चे, मुनाफे का पैसा बैंक के कर्जे में कटने लगा। मुनाफा भी क्या, जब सभी लोग कपास उगाते तो कपास की कीमत भी कम ही मिलती। एक ही तरह की फसल बार बार उगाने से और दवाइयों ने जैसे जमीन की जान ही खींच ली। खेती करना और उससे अपना गुजारा चलाना अब मुश्किल होता जा रहा था। हंसमुख भी पहले जैसा ना रहा, चिड़चिड़ा हो गया। उसका जवान बेटा परेश पढ़ लिख कर खेती का काम नहीं करना चाहता। बैंक का कर्जा चुकाने के लिए ट्रक ड्राइवर का काम करने लगा। कभी रात रात भर घर नहीं लौटता, कभी हफ्ते भर भी नहीं। परसों घर आया तो कुछ ढूंढने लगा। माँ ने पूछा, माँ से पूछने लगा, बा दादाजी का वह पुराना बीजों का बक्सा कहाँ है? ट्रक को ठीक करने वाले औजार रखने के काम आएगा। अब समझे मैंने तुम्हें अपनी कहानी क्यों बताई। तो जब सभी लोग खेतों में एक ही जैसी फसल उगाते हैं तो उस फसल की कीमत भी कम हो जाती है, इसी बारे में यहाँ बताया गया है। अब आगे देखते हैं क्या लिखा है। अखबार में छपी रिपोर्ट पढ़ो और उस पर चर्चा करो। लिखा है, मंगलवार अठारह दिसंबर। तो ये आंध्र प्रदेश की एक खबर छपी हुई है, उसके बारे में लिखा है। लिखा है मंगलवार 18 दिसंबर 2007 आंध्र प्रदेश। तो यह 2007 की रिपोर्ट लिखी हुई है। लिखा है, यहाँ के कई किसान खेती में हुए घाटे के कारण बैंक का कर्जा नहीं चुका पाए हैं, उन्हें जेल भेज दिया गया है। ऐसे ही एक किसान है नाला नालाप्पा रेड्डी। उन्होंने बैंक से चौबीस हजार रुपये कर्जा लिया था। यह कर्जा चुकाने के लिए उन्होंने साहूकार से भी भारी ब्याज पर कर्जा लिया। कुल चौंतीस हजार रुपये देकर उनका सारा कर्जा ना पूरा हुआ। वे कहते हैं ये बैंक किसानों को तो छोटा सा कर्जा न चुकाने पर जेल भेज रहे हैं, पर बड़े व्यापारी उद्योगपति जो करोड़ों का कर्जा नहीं चुकाते उन्हें कुछ नहीं कहते। देश के सैकड़ों किसानों की खेती में हुए घाटे की कहानी आंध्र प्रदेश के नालाप्पा रेड्डी जैसी है।
सरकारी आंकड़ों के अनुसार इन्हीं कारणों से सन उन्नीस सौ सत्तानवे से सन 2005 तक एक लाख पचास हज़ार किसान अपनी जान खुद ले चुके हैं। यह संख्या शायद इससे भी ज़्यादा हो, क्योंकि किसान जो होते हैं वह कर्ज ले लेते हैं और कर्ज जब चुका नहीं पाते तो वे खुद ही अपनी जान ले लेते हैं। इस बारे में यहाँ पर लिखा हुआ है। अब यहाँ पर लिखा है, गुजरात में रहने वाले कक्षा पाँच के बच्चों ने भास्कर भाई का फार्म देखा, उस पर एक रिपोर्ट लिखी, तुम भी पढ़ो। लिखा है, दहरी गांव भास्कर भाई की बाड़ी। हमें दूर से ही नारियल के पेड़ दिख गए। बाप रे, एक नारियल के पेड़ पर कितने सारे नारियल। हमें लगा वे तो जरूर बाजार से खरीदे महंगे खाद का इस्तेमाल करते होंगे, पर बाड़ी में घुसते ही हम हैरान रह गए। पूरी जमीन पर सूखे पत्ते, खरपतवार और जंगली घास फूस। कुछ पेड़ों की एक आध सूखी शाखा देखकर लगा उसे कीड़ों ने खाया है। बीच बीच में रंगे रंगे पत्तों वाले पौधे। इसलिए किस लिए हमने पूछा तो भास्कर भाई ने बताया कि इन पौधों क्रोटोन की जड़ें जमीन के बहुत अंदर नहीं जाती। जब इनके पत्ते मुरझाने लगते हैं तो वे जान जाते हैं कि बाड़ी के इस भाग को पानी देने की ज़रूरत है। उन्होंने बताया कि वे फैक्ट्री में बनी खाद का इस्तेमाल नहीं करते। उनकी ज़मीन उपजाऊ बनती है जड़ों, पत्तों, शाखाओं के सड़ने और केंचुओं से। ध्यान से ज़मीन को देखो तो केंचुए दिखे। कितने सारे केंचुए ही केंचुए पूरे फार्म में शायद लाखों होंगे। भास्कर भाई ने बताया कि ये केंचुए ज़मीन में छेद बनाते रहते हैं, जिससे ज़मीन ओली हो जाती है। इन केंचुओं के मल से ज़मीन उपजाऊ बनती है। फिर प्रवीण ने शहर में रहने वाले अपने चाचा के बारे में बताया। उन्होंने एक गड्ढा खोदा जिसमें केंचुओं को रखा। वे रसोई घर का सारा कचरा, सब्जी, फल के छिलके उस गड्ढे में डाल देते। इस तरह गड्ढे में खाद बनती रहती, कचरे का अच्छा इस्तेमाल भी हो जाता और बाजार की खाद से ज़्यादा अच्छी और सस्ती खाद भी मिल जाती। फिर हमने इस फार्म में उगे कई फल भी चखे, मज़ा भी आया और एक अलग तरह की खेती के बारे में भी हमने जाना। अब लिखा है बाजरे के बीज का सफ़र, खेत से प्लेट तक। तो यहाँ ये चित्र बने हुए हैं, छपे हुए हैं और यहाँ पर लिखा भी है। लिखा है चित्रों को देखो और बताओ कि हर चित्र में क्या दिख रहा है। चित्र दो में बाजरे की बाली ओखले में रखी हैं, यहाँ आप देख सकते हैं। इस चित्र में सबसे पहले ही खेत में बाजरा है लगा हुआ है और ये ओखली में बालियां रखी हुई हैं। उसके बाद क्या लिखा है, मूसली से कूट कर बाजरे के दानों को बाली से अलग करते हैं। अलग किए गए बाजरे के दाने चित्र तीन में दिख रहे हैं। यहाँ आप तीसरे चित्र में देख सकते हैं, ये बाजरे के दाने इसमें दिख रहे हैं।
आगे लिखा है, आजकल यह काम हाथ से नहीं, आजकल यह काम हाथ से नहीं बल्कि एक बड़ी मशीन थ्रेसर से किया जाता है। पहले क्या होता था, ये काम हाथ से ही किया जाता था, लेकिन अब मशीनें हो गई हैं और ये सारा काम थ्रेसर से किया जाता है। बाली से दानों को अलग करना। आगे लिखा है, दोनों एक ही काम करने के अलग अलग तरीके हैं जिन्हें हम तकनीक भी कह सकते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये बाजरे का दाना रखा हुआ है, फिर इसको चक्की में पीसा जाता है। पीसने के बाद जब ये आटा बन जाता है इस प्रकार से, फिर इसकी रोटियां बनाई जाती हैं। और ये हाँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लेट में रोटियां। तो बाजरे का खेत से प्लेट तक का यहाँ पर सफ़र लिखा हुआ है कि किस प्रकार बाजरे की रोटी को तैयार किया जाता है। तो आज के लेसन में बाजरे के बारे में जाना, एक प्रकार का अनाज है, इसकी रोटी बनाई जाती है, और उंधियों के बारे में जाना है। उंधियों ये प्रश्न पूछा जाता है तो इसके बारे में याद रखना है। तो आज का ये लेसन यहीं पर समाप्त होता है। तो मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।